ऐसे तो हर आर्केलोजिकल डिसकवरी अपने आप में अनोखी होते हैं और अपनी और हमारा ध्याना कर्षित कराते हैं और हो भी क्यों ना अखर हमारे पास अपने पूरवजों के बारे में जानने का यही एक जरिया जो है लेकिन कुछ खोजें ऐसी भी होती हैं जो रहसे जाने की जगह उल जहा देती हैं और जम आपको ऐसी ही कुछ रहसे माई आकेलोजिकल खोजों के बारे में बताएंगे नमबर टिन मुगल वोटर टैंक भारत में हाली में एक आकेलोजिस्स ने मुगल काल का एक वोटर टैंक खोज निकाला यह वोटर टैंक प्लास्टर भी था जिसमें डिजाइन्स भी बने हुई थी इसके आज पास कई दुकाने भी पाई गई हैं यह शॉप्स आज के समय के शॉपिंग सेंटर की शॉप्स जैसी ही अरेंज की गई थी कमाल की बात यह है कि यह शॉप्स टू स्टोरी पैटरन में बनी थी जो उस सम कंप्लिक्स को एरिया में पानी के शॉटिज की वज़े से 1585 में बंद कर दिया गया था यानि अगर यह वाटर टैंक था तो भी यह लंबे समय तक काम नहीं आया अभी तक हम सब यही मानते आये हैं कि हुमन लाइफ की आफरिका में ही शुरुआत हुई थे और हाली में आर्केलोजिस को इस थेयरिक के सपोर्ट में कई एविडेंस भी मिले एप्रिल 2021 में आर्केलोजिस की टीम को कालाहारी डिजर्ट की वंडर वॉक नाम के गुफाओं में गुफाओं में रहने वाले दुनिया के सबसे पहले हुमन के एविडेंस मिले हैं इसी समय दुनिया में सबसे पहले आग के प्रयोग के सबूत और इसके अलावा यहां से कुछ टूल्स भी मिले हैं और एक स्पोर्ट का दावा है कि यह इंसानों के द्वारा बनाए यूरोप से मिलने वाली ज्यादतर प्राचीन सोर्ट का मुड़ा होना आकेलोजिस को भी हैरान कर देता था एप्रल 2021 में वैग्यानिकों ने इसकी वज़ा भी खोज ने का ली असल में जर्मनी में एक प्राचीन हिल फूर्ट की साइट पर आईरन एज होड्स का एक धेर पाया गया जिसमें डेड़ सो से भी अधिक हत्यार थे इनमें से अधिकतर तलवारें थी और ये सभी मुड़ी हुए थी आकेलोजिस का कहना है कि हारने वाली सेना की तलवारें इकठी कर ली जाते थी और इन्हें मूर दिया जाता था ये मुड़ी हुए तलवारें हार ये फिर युद्ध के अंत को दर्शाती हैं हथ्यारों का ये धेर 2100 साल पुराना है हलंकि सभी लोग इस थेयरी से सहमत नहीं है क्योंकि मुड़ी हुए तलवारें कुछ सैनिको के कबरों से भी पाई गई है तो ऐसा हो सकता है कि सोद्स को मोड़ना इस बात का संकेत हो कि इन्हें दुबारा इस्तेमाल नहीं किया जाएगा और सैनिको के मृत्यों के बाई उनकी तलवार को मोड़ दिया जाता हो आपको क्या लगता है इनमें से कौन से थेयरी साच होगी अपने विचार हमें कॉमेंट में जरूर बताईएगा हाली में यूट्यूब पर एक विडियो पोस्ट किया गया तो आपको यह तस्वीर नहीं मिलेगी कुछ लोगों का खहना है कि यहां कोई सीक्रेट अक्टिविटी चल रही थी जिसे आम जंता से छुपाया जा रहा है और इसलिए सिक्यूरेटी सर्विसेज ने इसे हटा दिया मुहीं दूसरी और कुछ लोग इसे सिर्फ वहम मान रहे है मुहीं कुछ आने लोग इसे एलियन्स से जोड़ कर भी देख रहे है तो रसल में आकरिते क्या थी और अगर यह वास्तव में थी तो अचाना गायत कैसे हो गई आपको क्या लगता है अर्केलोजिकल ट्रेजोस से भरे हुए देश एजिप्ट का यह कोई नया रहे से है या सिर्फ कल्पना अपने विचार हमें कॉमेंट में जरूर बताईएगा ग्लाडियेटोस में जाकर बाटल्स देखना और उन पर कैंबलिंग करना रोमन काल में काफी आम बाद थी और हम सबी चैनते हैं कि कॉलिजियम दुनिया का सबसे फेमस कॉमबाट अरीना है लेकिन मार्च 2021 में टुकी में मौस्चूरा नाम की जगा पर एक ऐसा अरीना खोज निकाला गया जिसके बारे में किसी को पता नहीं था हलनकि अब ये एरिया पूरी तरह वेजिटेशन से कवर्ड है लेकिन आसमान से देखने पर आज भी अरीना का आउटलाइन साफ साफ देखा जा सकता है आकेलोजिस के अनुसार ये अरीना लगभग 1800 साल पुराना है यानि सेवरिन वंच के समय का इसमें 20,000 लोगों के बैठने की जगा थे यहाँ ग्लेडियेटर्स के वेटिंग रूम्स और एंटर्टेन्मेंट रूम्स भी बनाए गया थे इस छित्र में ये एकमात्र एमपी थियेटर था यानि लोग कई किलोमेटर दूर से यहाँ शोज देखने आते होंगे हम सभी जानते हैं कि इतिहास में लोग आनिमल गौद्स की पूझा किया करते थे और आकेलोजिकल साइट से इस तरह के एविडिंस मलना भी बहुत ही आम बात है लेकिन अब जिस खोज के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं कोई कॉमन अनिमल गौड नहीं है 2021 की शुरुयत में पेरू में आकेलोजिस्स ने 32 साल पहले बनाए गए मूरल्स खोज लिये हैं ये एक स्पाइडर का चेत्र है इससे भी अजीब बैत ये है कि इस स्पाइडर ने एक चाकू पकड़ रखे है हिस्टोरियन्स का कहना है कि शायद ये मूरल्स क्योपिनस्क लोगों ने बनाये थे क्योंकि इन लोगों के शेत्र में रहने का समय मूरल की डेट से मेल खाता है हालंकि हम इन लोगों के बारे में ज्यादा कुछ नहीं जानते पर आर्केलोजिस का कहना है कि ये लोग स्पाइडर्स को बारिश और फोर्टिलेटे से जोड़ कर देखते थे जैसा कि हम जानते हैं आज के समय में लगभग पूरी दुनिया में हेलोसिनिजिन्स बैंड है लेकिन क्या आप जानते कि हमारे पूर्वज इसके बहुत शौकीन हुआ करते थे निटिब अमेरिकन लोग इस तरह के पौधे खुब उगाते थे योरोप में इस तरह के प्लैंस के अवशेश पाए गए हैं उनिस्वी सदी में आकेलोजस ने स्पेन के केव में अजीब सी काविंग्स खोच निकाली ये केव पेंटिंग्स चौदा से चालीस हजार साल पहले बनाई गई थी इन गुफाओं के रास्ते काफे पतले हैं तो इनके अधिकतर हिस्सों में अंधेरा है इसके अलाबा यहां ऑक्सीजन की कमे भी है एप्रिल 2021 की एक स्टडी में सामने आया कि अंधेरे और ऑक्सीजन की कमे की वज़ा से प्राचीन समय में लोग इन गुफाओं की तरफ आकर्शित होते थे क्योंकि यहां हिल्यूसिनेशन क्रेट होता था और यह पेंटिंग्स उन्ही का नतीजा है नमब थ्री, नियांडर्थल फुट्प्रिंट्स 2021 की शुर्वयात में पुरा तत्विदों ने सदन स्टेन के एक बीच में और अपका सबसे पुराना फॉसलाइज फुट्प्रिंट खोज लिया और्केलोजिस का कहना है कि यह फुट्प्रिंट किसी नियांडर्थल का है पुरा तत्विदों के माने तो यह फुट्प्रिंट इंप्रेशन्स लगभग एक साल पुराने हैं इस साइट पर सैक्डो फुट्प्रिंट्स हैं और यह सभी 36 अलग-अलग इंसानों के हैं अडूल्ट्स के प्रिंट्स थेर हैं जबकि बच्चों के पैनों के निशान एराटिक हैं जिससे पता चलता है कि बच्चे रेट पर भागे और कूदे होंगे यानि बीच पर इन नियानर्थल किद्स का व्यवहार काफी है तक आजकल के बच्चे जैसा ही था पिछले 200 सालों में आकेलोजिस ने एजिप्ट के लगभग सभी हिस्सों का एक्सकिवेशन कर लिया है और यही बज़ा है कि ज्यादतर लोग सोचते हैं कि एजिप्ट में सब कुछ खोज लिया गया है पर ऐसा नहीं है इप्रिल 2021 में आकेलोजिस ने लगजर में एक पूरी की पूरी फरावनिक सिटी खोज निकाले यह शहर लगभग 3000 साल पुराना है और रेट के अंदर दफन होने की वज़ा से बहुत अच्छी तरह संडख्शत भी यहाँ पर मिट्टी की इंटों के बने घर हैं जिने एक कतार में सलीके से बनाए गया था इस साइट पर कई इंशियंट आर्टिफेक्ट्स के साथ साथ टूल्स भी मिले हैं यह शहर केंग आमन होटिप 3 के समय बनाया गया था इसके बारे में कई रूमोस भी थे 2014 में सेंट बेलिक्स लाब नाम का एक आर्टिफेक्ट हो जा गया हिस्टॉरियन्स इसे दुनिया का सबसे पुराना 3D मैप मान रहे हैं पुरा तत्विदों के अनुसार ये मैप लगभग 4100 साल पुराना है इस लाब को 1900 में खो जा गया था लेकिन प्रॉपर लेबलिंग और मैनेजमेंट नहों पाने की वज़़ से इसे संभाल कर नहीं रखा जा सका इसके बाद इसे दुबारा 2014 में एक कैसल के सेलर में पाया गया इस पर वनी काविंग्स का डिजाइन काफे हद तक आडिट नदी के आसपास के एरिया की टोपोग्रफी से मिल खाती है पहली बार इसे वहीं खो जा गया था लेकिन अगर सचमुच में ये एक मैप है तो इसमें इंशियंट जागीर से जुड़ी सभी जानकारियां दी गई है लेकिन हम आज भी नहीं जानते कि इस छितर में कौन लोग रहते थे या फिर कौन इसे कंट्रोल करता था हजारों साल पुराना ये मैप आज भी हमारे लिए रहसे बना हुआ है तो ये थी हाली में खोजी गई दस रहसे मैं खोजें इनकों से कौन सी खोज आपको सबसे रोचक लगी हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजेगा ऐसे ही आन्य रोचक ताथे जानने के लिए और हमसे जोड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले